इसमें हमारा important question जो है वो हम यहाँ पर important theorem डिसकस कर रहे हैं इसको देखिए प्रूफ दैट क्रेक्टरिस्टिक रूट्स ओफ हर्मिशियन मैट्रिक्स आर रियर तो अब बात होती है कि जो इसके characteristic roots आएंगे यहां characteristic roots को दूसरा नाम क्या देते हैं देखिए आपको यह इस तरह से भी आ सकता है characteristic roots या फिर आपको यहां पूछा जा सकता है eigen values ठीक है proper values यह सारे इसी के नाम है proper values यहां पर लिखा हो सकता है यहां पर latent roots लिखा हो सकता है latent roots और यहां पर लिखा हो सकता है petrol values ठीक है इस में से characteristic roots, eigen values, proper values, latent roots, petrol roots कुछ भी यहां पर पूछा हो तो इसका same ही result होगा यहां पर क्या है proof that characteristic roots of Hermitian matrix are real यह पूछ लिया यहां फिर आपसे पूछ लिया proof that eigen values of Hermitian matrix are real, proof that proper values of Hermitian matrix are real तो एक इसके यह सारे इसी के नाम है तो यह ध्यान दे लेना ठीक है तो इसको मैं यहां पर प्रेकित में कर देती हूँ अब इसका proof कैसे करेंगे देखे सबसे पहले आपको एक Hermitian matrix गिवन है तो हमको matrix लेते हैं proof let a is Hermitian matrix जो matrix आपको गिवन है सबसे पहले आप वो ले लो तो अगर Hermitian matrix है तो इसका मतलब क्या होगे एक ट्रांजुकेट जो है वो किसके एक को ला जाएगा एक एक को ला जाएगा इसको आप नमबर वन दे दो ठीक है अब क्रेक्रिस्टिक value है तो आपको सबको पता है तो it implies या therefore there exist a non-zero non-zero column matrix column matrix and by one such that such that क्या होगा ax will be equal to lambda x ठीक है अगर lambda यहाँ पर eigen value होगी तो हमारे पास एक eigen vector होगा जो कि एक column matrix होगा and by one matrix होगा column matrix होगा ठीक है and rows होगी one column होगा यह आपको and by one matrix मिलेगा column matrix जो कि non-zero matrix होगा तो यहाँ पर result क्या होगा ax is equal to lambda x clear होगी अब मैं क्या करते हूँ अब मैं transjugate कर देते हूँ दोनों side पे तो x transjugate ax will be equal to x transjugate lambda x ठीक है तो इसको आप लिख सकते हो एक्स ट्रांजूगेट ax is equal to lambda बाहर आ जाएगा x ट्रांजूगेट x ठीक है अब दोनों side मैंने transjugate कर देना है इसको भी transjugate कर दिया और then मैंने x ट्रांजूगेट x तो यह जो है इसका भी transjugate कर दिया ठीक है जब हम इसका multiply में इसका ट्रांजूगेट करते हैं हमारे पास a b का ट्रांजूगेट कि इसके इक्वल होता है इसी के इक्वल होता है तो यह आपके पास क्या आ जाएगा x ट्रांजूगेट a ट्रांजूगेट x ट्रांजूगेट का ट्रांजूगेट यह चीज़ आ जाएगी तो लैम्डा का जब आप ट्रांजूगेट करोगे लैम्डा as it is बाहर नहीं आ जाएगा इसका conjugate आप लिखके बाहर निकालोगे उसका reason भी आपको पता है हमने last video में किया है देखे lambda का जब आप conjugate करके बाहर conjugate करना होता है तो इसका conjugate हम क्यों यहाँ पर लिखते हैं because अगर यह imaginary हुआ तो इसमें क्या होगा अगर यह imaginary हुआ तो इसके science strange होगे अगर real होगा फिर तो कोई फरक नहीं पड़ता तो हम lambda का क्या करेंगे यहाँ पर conjugate लिख लेंगे और साथ में x conjugate और x conjugate का conjugate clear तो यह आजएगा x conjugate a conjugate किसके equal है a conjugate a के equal है because यह her mission है और हमने यहाँ पर पहले लिख दिया था number 1 दे दिया था इसको यह देखिए हमने यहाँ पर पहले ही mention कर दिया था तो a conjugate a के equal आ गया अब x conjugate का conjugate x के equal आ गया that is equal to lambda conjugate यह आजएगा x conjugate x clear होगा इकनी चीज़ अब a x किसके equal है यहाँ पर रेखिए a x किसके equal आया था lambda x के equal इसको आप number 2 दे दो ठीक है यहाँ पर भी जो आपने यह use किया है a conjugate is equal to a तो यहाँ पर भी आप mention कर दो from 1 अब a x है lambda x के equal तो यहाँ लिख दो lambda x is equal to lambda conjugate इस तरह से तो यह आजएगा from 2 आपने इसको लिख दिया lambda x ठीक है lambda आप यहाँ common ले सकते हो तो यह आपका आजएगा x conjugate x तो यह minus lambda is this तो x conjugate x is equal to 0 अब यहाँ पर देखिए lambda minus lambda conjugate x conjugate x is equal to 0 अब यह देखिए x 0 लिख सकते हो यहाँ फिर आप यह कहोगे कि o matrix है यह वाला 0 matrix है null matrix है यहाँ पर देखिए x conjugate जो है that is not equal to 0 and x is not equal to 0 क्यों क्योंकि हमने यह matrix लिया था यह x जो है यह एक column matrix है और यह non-zero है ठीक है तो फिर इसका conjugate भी non-zero ही होगा अगर यह खोदिक non-zero matrix है तो इसका ट्रांजुगे भी अगर आप करोगए तो यह non-zero ही होगा तो इसका मतलब क्या हो गया कि x यह जो है यह एक non-zero matrix है यह तो 0 नहीं हो सकता है इसका मतलब क्या हो गया कि lambda minus lambda conjugate 0 हो जाएगा यह तब ही यह 0 बनेगा ना because यह इसमें से कुछ तो 0 होना चीए यह 0 नहीं है तो इसका मतलब यह 0 है ठीक है तो यह lambda is equal to lambda conjugate it implies lambda is real it implies lambda is real तो आप यह यह चीज़ proof कर दी कि जो आइगन values होते हैं यह attributes होते हैं रियल होते हैं हर mission matrix के जो roots होते हैं वो real होते हैं clear हो गया यहाँ पर आपको जैसे भी पूछा होगा आप उसके recording कर सकते हैं हर mission matrix के characteristic roots पूछा है तो आप як characteristic रूट लेकर चलो lambda को अगर आपको Eigen value पूछा है प्रॉपर पूछे जो भी पूछे है वो वर्ड आप यूज कर लोगे और पूफ आपका सेम रहेगा clear? I hope आपको वीडियो पसंद आई है अगर पसंद आई है तो वीडियो को like किजिए और इसको दूसरे बच्चों के साथ भी share किजिए thank you and keep watching my videos thank you you